Jharkhand में भाषा को लेकर विवाद दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। बोकारो और धनबाद से शुरू हुआ ये विवाद राजधानी Ranchi तक पहुंच चुका है। विभिन्न आदिवासी संगठनों ने आने वाले दिनों में कई आंदोलन की रणनीति बनाई है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आदिवासी जन परिषद के अध्यक्ष Premshahi Munda जी, जो आदिवासी मामलों को लेकर के, Jharkhand के मुद्दों को लेकर के, जल और जंगल के ज़मीन के मुद्दों को लेकर के हमेशा मुखर रहते हैं। प्रेमशाही जी, ऐसा महसूस किया जा रहा है कि करीबन दो साल की सरकार ने अपना समय गुजार लिया, इन दौरान कुछ ऐसा काम नहीं हुआ जिससे आदिवासी हितों को ये लगे कि उनका भी ख्याल रखा गया है। अभी जो भाषा विवाद उत्पन्न हुआ है, क्या सिर्फ भाषा को लेकर ही आदिवासी समाज या आदिवासी संगठन नाराज़ हैं या अन्य विषय भी हैं?
देखिए, दो वर्ष हो गए और Jharkhand के बने हुए इक्कीस वर्ष हो गए और कमोबेश सभी राजनीतिक पार्टियां यहाँ सत्ता पर स्थापित हुई और शासन व्यवस्था ने चलाया। लेकिन जो आज भाषा विवाद पर जो हंगामा आप सुन रहे हैं, ये एक दिन का हंगामा नहीं है। कोई भी चीज़ धीरे धीरे बढ़ता है। अब स्थानीय नियोजन नीति लागू नहीं किए, यहाँ के रोजगार, बेरोजगार को रोजगार आप नहीं दिए। और तो और अभी जब Hemant Soren की सरकार बनी, हम लोग को भी आशाएं थी कि आदिवासी मूलवासी सरकार है, ये कुछ अच्छे काम करेंगे। लेकिन यहाँ स्थानीय जो है भाषा, कुड़ुक हुआ, भोजपुरी हुआ, यही कुड़ुक हुआ, मुंडारी हुआ, हो हुआ, संथाल हुआ, इसको न लागू करके आप जो अन्य राज्य के जो भाषा बोली जाती है, भोजपुरी, मैथिली, अंगिका और मगही, इसको आपने लागू करने का प्रयास किया तो ऑटोमेटिकली स्वतः स्फूर्त आंदोलन है। और ये राजनीतिक पार्टियों को एक चेतावनी है, यदि अविलंब यदि इस पर संज्ञान नहीं लेते हैं लोग या इस पर वापस नहीं लेते हैं तो Jharkhand फिर जलेगी। और हम समझते हैं कि आप भाषा आप देखते होंगे, बांग्लादेश और पाकिस्तान उर्दू पर नहीं हुआ, यहाँ बांग्लादेश में बंगालियों के भाषा को लेकर के अलग देश बना। भाषा हमारी आत्मा है, भाषा हमारा जो है सब कुछ है। ये कितनी अच्छा भाषा है। और देखिए, किसी समाज को समाप्त करना है तो उसकी मूल धर्म और संस्कृति भाषा को समाप्त कर दीजिए।
तो ऐसी सरकार क्यों चाहेगी जो कहती है कि हम आदिवासियों को हितैषी सरकार है? जांग Jharkhand के जो मूलवासी आदिवासी हैं, जहाँ के जल जंगल ज़मीन की पार्टी है, वह ऐसा काम क्यों करेगी कि आदिवासियों के पहचान के साथ, उनके अस्तित्व के साथ, उनके आइडेंटिटी के साथ लड़ाई लड़े?
क्यों चाहेगी? अब मुख्यमंत्री को पूछिए, मुख्यमंत्री एक आंदोलनकारी के बेटे हैं, दिसुम गुरु माननीय आदरणीय शिबू सोरेन जी, शिबू सोरेन जी का पुत्र हैं, और उनको ये ख्याल नहीं रहा कि Jharkhand में किसको लागू करना है किसको नहीं करना। आपको मालूम होगा कि अभी हाल में देश मांग रहे हैं लोग। अब क्यों देश मांग रहे हैं? कल स्टेट मांग लेंगे लोग कि हमको संथाल परगना अलग दो, कोल्हान कोल्हान में अलग दो, और हम लोग छोटा नागपुर वाले अलग मांग मांगेंगे। देखिए, Jharkhand में जो भी दोषी है सब राजनीतिक पार्टियां दोषी है, पक्ष और विपक्ष सबसे बड़ा दोषी यहाँ का Hemant Soren है, क्योंकि ये आदिवासी और मूलवासी की बुनियाद पर पहली बार ऐसा सत्ता बना मिला जो आदिवासी और मूलवासियों के लिए काम करता हो, लेकिन नहीं कर पाया। तो इसलिए हम अपील भी करना चाहते हैं यहाँ के मुख्यमंत्री को कि भगवान उनको सुबुद्धि दे और स्थानीय नियोजन नीति के साथ साथ यहाँ के कारोबार, यहाँ का धंधा, यहाँ का जो भी सप्लाई, यहाँ का ठेका पट्टा, यहाँ के नौकरी, और सबसे बड़ी चीज़ है, देखिए आंध्र प्रदेश में जाएंगे तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर के माध्यम से वहाँ पर बना हुआ, बना भी सकता है राज्य में, वहाँ 85 प्रतिशत वहाँ पर आरक्षित है, लोकल को वहाँ पर मिलता है। तो हम हम भी, मेरा भी डिमांड है यहाँ पर, यहाँ के मुख्यमंत्री को स्थानीय नीति बनाओगे तो खतियान को आधार मानते हुए और आंध्र प्रदेश की तर्ज पर यहाँ स्थानीय नियोजन नीति बने। लेकिन ये बुनियादी जो सवाल है, ये सवाल को लेकर के कभी भी किसी नेता ने नहीं सुना और कभी भी इस पर चिंतन नहीं किया। आप देखे हैं कभी कि विधायकों के साथ बैठक कर रहे हैं पक्ष, कभी जब समस्याएं होती है तो सर्वदलीय बैठक बुलाई जाती है कि इस पर हम क्या करें। भाषा पर इतना आंदोलन हो रहा है, कभी भी मुख्यमंत्री का बोल रहे हैं नहीं, उनके कोई पार्टी के लोग बोल रहे हैं कि एक जो है सर्वदलीय बैठक बुलाया जाए, भाषा पर हमें क्या करना है, नियोजन नीति पर हमें क्या करना है, Jharkhand को कैसे चलाएंगे, कोई चिंतन नहीं। इसका मतलब स्पष्ट है कि हमारे जो मुख्यमंत्री हैं इसको कोकस से घिरे हुए हैं और इसको पिंजरा में बंद कर दिया गया है।
ये कोकस वाला जो सवाल है ना, पिछले दिनों बंधु तिर्की जी एक कार्यक्रम कर रहे थे बुद्धिजीवियों का आदिवासी समाज से, उसमें भी उन्होंने इस बात को उठाया था कि जो वर्तमान में जो Jharkhand है कुछ लोगों के कोकस के गिरफ्त में है और ये कोकस ही है जो इस तरह का काम करवाता है। तो ये कौन लोग हैं जिनसे सत्ता अपने आप को अलग नहीं कर पाती है?
देखिए, उसका नाम किसको लेंगे पता चलता है, हम लोग महसूस करते हैं कि Jharkhand जब सही लाइन पर नहीं चल रही है तो उसके इर्द गिर्द जो भी हैं, कुछ माफिया तत्व होंगे, कुछ दलाल होंगे, पर्सनल सेक्रेटरी होंगे, नौकर साहब भी होंगे, एक बहुत बड़ा टीम बना होगा कि ये समझ गए कि ये जो व्यक्ति है राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है, इसको हम लोग अंदर में जाके पिंजरे में बंद करेंगे, सिर्फ पैसा का लेन देन करेंगे और उसी में उलझा के रखेंगे और नीति सिद्धांत जो है यहाँ पर आदिवासी मूलवासियों के हितों के लिए, Jharkhand के हितों के लिए इस पर जो है संज्ञान लेने में भूल जाते होंगे। हमें लगता है इनको पिंजरे में बंद कर दिया गया है।
अब बंद करने के बाद जो उनको जैसा करने बोलेंगे, ये नीति बनाइए हमारे लिए, उसके लिए काम करेंगे। अब सबसे बड़ी चीज़ है, देखिए, ये भाषा के साथ साथ आप सभी मुद्दे में सत्ता कैसे चलता है। जब कोई भी स्टेट बनता है तो सबसे पहले मुख्यमंत्री को या जो सत्ता में स्थापित है जो भी, उनको चाहिए था कि सबसे पहले रोजगार का सवाल, स्थानीय नियोजन नीति बनाते, किसानों के लिए हर खेत को पानी देते, और जो उन्होंने उनका ही बयान था कि मुख्यमंत्री को कि यहाँ पर ठिक्का पट्टा भी देंगे पच्चीस करोड़ का। भाई बोलने से तो नहीं होता है। वो गुरुजी भी बोलते हैं उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान चाहिए, यहाँ के शिक्षा मंत्री भी बोलते हैं और कैबिनेट में पास भी कराते हैं, हमको समझ से परे होता है। इसलिए इस पर बहुत चिंतन की आवश्यकता मैं मांग करना चाहता हूँ कि सभी मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक बुलाई जाए और विशेष सत्र बुलाई जाए विधानसभा में, और उसके बाद इसका निराकरण करें, नहीं तो आग में झूल चुका है Jharkhand.
जी।
हम समझते हैं यहाँ पर गृह युद्ध आने ही वाला है।
तो ये मतलब अल्टीमेटम है, धमकी है सरकार को, या फिर डोमिसाइल वाली जो जिस तरह से पूरा प्रदेश उसमें जला उसी तरह की स्थिति फिर उत्पन्न हो रही है?
अरे मैं धमकी नहीं दे रहा हूँ, पूरा देश संघीय व्यवस्था में चलता है और संवैधानिक आधार पर चलता है। हर प्रदेश में अलग अलग भाषाएं बोली जाती है और जितने भी स्टेट हुए हैं ना, भाषा के आधार पर हुआ है। बिहार जाइए, बिहारियों के लिए बना है। कर्नाटक जाइए, कर्नाटक के लिए बना है, उसकी भाषा संस्कृति पर होता है। तमिल जाइए, कन्नड़ जाइए, केरल जाइए, राजस्थान जाइए, Jharkhand में भी हम लोग चाहते हैं कि अलग भाषा, बंगाल, बंगाल में बगल में बंगाल में देख लिए। तो ये संवैधानिक संघीय ढांचे में सब अपनी व्यवस्था है। और
अच्छा प्रेम शाह जी, ये क्या लगता है सरकार के अंदर विरोधाभास है इस विषय को लेकर, एक मत नहीं है, या कांग्रेस के अंदर या फिर जेएमएम के अंदर इस बात को लेकर एक राय नहीं है कि आखिर होना क्या चाहिए?
देखिए, इस पर सबसे बड़ी गलतियां हैं संवाद। मुख्यमंत्री को संवाद बनाना चाहिए अपने सहयोगी दलों को और विपक्ष के लोगों को। क्या है कि संवाद से सब समस्या समाधान होता है। मैं देखा था जब बचपन में हम लोग देखते थे, जब कर्पूरी ठाकुर या अन्य कांग्रेसी पुराने नेता हुआ करते थे, कोई भी समस्या होता था तो सर्वदलीय बैठक या तो उसके घर चले जाते थे कि बोलिए आपकी समस्या क्या है।
जी। जी जी।
इतना बड़ा आंदोलन हो रहा है, कान में जू नहीं ये कर रहा है। इसका मतलब ये सरकार जो है ना पूरी तरह से, मतलब पूरी तरह से क्या कहते हैं उसको, एक गुलाम बना बना दिया गया। Jharkhand को गुलामी की जंजीर से आगे आना होगा, यहाँ की लोगों के चिंतन करना पड़ेगा, तभी Jharkhand एक विकास के पथ पर जाएगा।
सवाल ये भी उठ रहे हैं कि एक ही आंदोलन एक ही विषय को लेकर आदिवासी संगठन इतना स्कैटर्ड क्यों है, बिखरा हुआ क्यों है, अलग अलग आंदोलन क्यों कर रहा है?
अभी तो मुद्दे पर सब साथ हैं, लेकिन हाँ Ranchi में देखने को मिलता है एक ही मुद्दे पर कोई छात्र संघ कर रहा है, कोई आदिवासी मूलवासी संगठन कर रहा है, कुछ हम लोग भी कर रहे हैं। हम लोग को एक मुद्दे को लेकर के एक में आना चाहिए। जब मुद्दे एक हैं तो संगठन भी एक होना चाहिए। विचारे से मतभेद हो सकता है, लेकिन हमें तो मैं अपील भी करना चाहता हूं आपके मीडिया के माध्यम से, आपके मंच के माध्यम से कि मुद्दे एक ही हैं और सभी एक मंच पर आएँ, एक खटिया पर आएँ, एक पटिया पर आएँ और हम लोग तभी ये समस्या समाधान हो सकता है, नहीं तो अलग अलग लड़ने से समाधान बिल्कुल नहीं हो सकता।
अभी कुछ आदिवासी नेताओं से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि आदिवासी समाज शिक्षा और रोजगार से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है, लेकिन अपनी अस्मिता, अपनी पहचान से वो कॉम्प्रोमाइज़, वो उससे ब, कोई बदलाव नहीं चाहता है। उसको कहीं ना कहीं सरकार ने टच कर दिया है, हर्ट किया है। यही वजह है कि पूरे प्रदेश में आदिवासी संगठन सड़कों पर आए हैं।
बिल्कुल कहा आपने। देखिए, भाषा हमारी आत्मा हुआ।
जी।
हम लोग क्या हैं? अग्नि भाषा भाषी जानने वाले। हम मुंडा जनजाति से आते हैं, अग्नि भाषा भाषी जानने वाले। कुदड़ियन हैं, वो कुड़ुक भाषा बोलते हैं। और ये अब मोहनजोदड़ो में हमारा भाषा निकला हुआ भाई। ऑल चिकी आज संथाल के लोग उसे अटैच कर रहा है, तो संथाल मुंडा हो सब एक ही भाषा है। ये बाहर के वैज्ञानिक, बाहर के अनुसंधानकर्ता इसको अनुसंधान करके आया है। और जहाँ भाषा पर छेड़ेंगे, जमीन पर छेड़ेंगे, धर्म पर छेड़ेंगे तो उलगुलान स्वाभाविक है, कोई नहीं रोक सकता है। हमें लगता है कि फिर आंदोलन पूरी तरह से तेज होगा। और आप मीडिया के, के हैं, आप जानते होंगे कि सब काबो हवा टेम्परेचर आंदोलन करने के मूड में है, लड़ने के मूड में, लेकिन यहाँ के मुख्यमंत्री को समझ में नहीं आ रहा।
सरकार तक बातें पहुंच रही होंगी, सरकार समझना नहीं चाहती है या उन तक बातें प्रॉपर तरीके से पहुंच नहीं रही है?
क्या बात करते हैं, सरकार को कैसे नहीं, सरकार की गुप्तचर नहीं है क्या? सरकार के मीडिया नहीं है क्या? सरकार के जनसंपर्क नहीं है क्या? देखिए सब जगह है, लेकिन ये मुख्यमंत्री को राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है। राजनीतिक इच्छा शक्ति होता तो कांग्रेस से बात करता, आरजेडी से बात करते। बिहार से बयान आ रहा है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का कि भाई हमारा छोटा भाई है, इस मामले में नहीं लड़ें, मिल बैठ करके बात करें। जब बाहर के लोग को समझ में आ रहा है तो Jharkhand के मुख्यमंत्री जो है ये, ये Hemant Soren जी को क्यों नहीं समझ में आ रहा है? देखिए पूरी तरह से इसको कब्जा करके रखा है, कुछ बोलने नहीं देता, मुंह को चिप दिया गया है इसको, समझे ना, कि तुम जहां Jharkhand की बात बोलोगे, आदिवासी मूलवासी की बात बोलोगे, तो हम आपको या तो साथ नहीं देंगे सत्ता चलाने के लिए, या कुछ नहीं देंगे। बहुत सारे मामले हैं ये सब में
एक एक आखिरी सवाल, आपको नहीं लग रहा इस तरह के आंदोलन से और इस तरह के तनाव से कहीं ना कहीं समाज में विद्वेष फैलेगा, दो वर्गों के बीच, दो समुदायों के बीच विभेद उत्पन्न होगा और कहीं ना कहीं इसका सीधा नुकसान Jharkhand के और Jharkhand के लोगों को उठाना पड़ेगा। तो ये भाषा को लेकर कम से कम वर्गों के बीच, समाज के बीच तनाव ना हो, इसकी लड़ाई जिससे लड़नी है उससे लड़ी जाए।
कोई भी द्वेष नहीं होगा। और बाहर से लोग भी आए हैं, समझदार हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। और अभी हम बहुत पत्रकार भी चाहते हैं कि यहाँ आदिवासियों की पहले हक मिलना चाहिए।
क्योंकि ये Jharkhand आदिवासी और मूलवासी की बुनियाद पर हुई है, भाषा संस्कृति भी हुई है, उसकी कर्मकांड पर हुई है, उजल जंगल जमीन पर हुई है। और Jharkhand में जितने भी लोग रहते हैं, और देखिए जब कह रहे हैं आप कि विद्वेष फैलेगा तो इसके लिए दोषी कौन है? सरकार है। सभी पावर आपको हम लोग दे दिए वोट दे करके, आपको समाधान करना चाहिए, सामाजिक कार्यकर्ताओं से बात करना चाहिए, पार्टी से भी बात करना चाहिए, लेकिन आपने मुनासिब नहीं समझा किसी से बात करने के लिए, और ये दूरगामी परिणाम पड़ेगा। और इसके लिए हम लोग आंदोलन के भी अख्तियार कर लिए हैं। हम लोग दस तारीख को ही Ranchi में ही हम लोग का पूरे मसाल जुलूस होगा और पूरे कैबिनेट मंत्री का पुतला दहन करेंगे, मुख्यमंत्री को भी करेंगे।
जी।
और अट्ठाईस तारीख को हम लोग का मानव श्रृंखला है, क्योंकि सदन चल रही है, और मुख्यमंत्री आवास से लेकर के विधानसभा तक मानव श्रृंखला होगा।
जी जी।
और चौदह मार्च को हम लोग का विधानसभा घेराव। और हम समझते हैं कल बैठक भी है हमारा तेतर टोली में, और पूरे Jharkhand के लोग को बुलाया गया है।
जी।
सभी जैसा आपने कहा था ना एक मंच पर आइए, तो एक मंच पर आने के लिए ये हम लोग कर रहे हैं। और हम अपील करना चाहते हैं अंतिम शब्दों में कि मुख्यमंत्री जी, आप सही में आंदोलनकारी का बेटा हैं तो चिंतन करिए, सर्वदलीय बैठक बुलाइए, आप पॉलिटिकल पार्टी के नेता हैं और सामाजिक संगठनों से भी बात करिए। हर चीज़ का समाधान है, संवाद वार्ता से ही समाधान होता है। यदि आप वार्ता नहीं करेंगे, आप इस पर रास्ता निकालने का प्रयास नहीं करेंगे, तो आग लगना निश्चित ही है, कोई दुनिया का ताकत रोक नहीं सकता।
जी, तो आपने सुना किस तरह Premshahi Munda ने आने वाले दिनों का अंदेशा ये कह सकते हैं या आशंका व्यक्त कर दी है कि एक बार फिर डोमिसाइल की तरह हो सकता है कि पूरा प्रदेश जले। लिहाजा सरकार के हाथ में है कि वो इस बात को संवाद के साथ किस तरह से हल करती है। लेकिन एक बात फिर से दोहराना जरूर चाहेंगे कि पिछले दिनों जिस तरह से मांडर के विधायक और वर्तमान में कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा था कि वर्तमान में जो सरकार में कुछ लोग हैं, कुछ कॉकस है जो इस तरह के काम को करवाता है और सरकार में और सत्ता में उनका प्रभाव है। आज Premshahi Munda जी ने भी उसी बात को दोहराया है। लिहाजा ये कहा जा सकता है इस बात में कहीं ना कहीं सच्चाई जरूर है। कैमरा पर्सन हृदय के साथ Ranchi से न्यूज़ बाइस्कोप के लिए शहनवाज।